हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और सभी भले चंगे होंगे। तो अभी हो रहा है शाम का टाइम, सैटरडे शाम का टाइम हो रहा है तो अभी मैं संध्या कर लेती हूँ और पूजा करके अपनी उसके बाद ही इवनिंग रूटीन स्टार्ट हो जाती है शाम की। तो मैंने अभी पूजा कर ली है अपनी, अभी बस मैं थोड़ा बहुत एक दो आर, एक आरती और पढ़ती हूँ बस, उसके बाद मेरी पूजा ख़त्म हो जाती है। फिर इवनिंग रूटा, रूटीन स्टार्ट हो जाती है और आज मैं पुलाव बनाऊंगी। तो पुलाव की तैयारी मैंने थोड़ी बहुत पहले कर दी थी, थोड़ी सी अभी करूँगी। और तो मैं अपनी तैयारी में लगी हुई हूँ। मतलब पहले ही थोड़ी सी मोटी मोटी तैयारी मैंने पहले ही कर ली है, बाकी की अभी मैं बाद में कर लूँगी। और शाम को कई काम हो जाते हैं तो वो सब भी अभी इसके बाद ही कर लूँगी मैं। अपने मंदिर की पूजा करने के बाद मैं मंदिर की क्या भगवान जी की संध्या आरती करने के बाद बाकी के सारे काम शुरू कर दूँगी। और आप में से किसी ने भी मेरे को बताया नहीं कि मेरी स्वेटर कैसी लग रही थी, किसी ने कमेंट नहीं किया। क्या बात होगी, क्यों नहीं किया कमेंट आप लोगों ने? मैं तो वेट कर रही थी कि आप लोग कमेंट करके मुझे बताओगे कि कैसा क्या लग रहा है। तो अभी ये शाम इवनिंग टाइम हो गया और अभी अभी आलू आए थे दुकान से, तो आए थे क्या मंगवाए थे मैंने दुकान से, तो बस अभी उनको धो के रख लेती हूँ क्योंकि नए आलूओं में बहुत ही ज़्यादा मिट्टी आ रही है, हद से ज़्यादा मिट्टी मिट्टी हो रही है। इनको जब तक दो तीन बार ना धो लो अच्छे से ये साफ़ नहीं होते हैं, इसीलिए मैंने अभी इनको धो के और रख दिया है। तो अभी मैं साथ साथ ये बर्तन भी कर लूँगी क्योंकि चाय के शाम के चाय के बर्तन हैं ये, ये चाय के बर्तन हैं, अभी इनको मैं कर लेती हूँ। अभी इसमें मैंने दूध गर्म करना रखना है तो ये पतीला पहले साफ़ करके रख लेती हूँ, फिर बाकी के बर्तन भी कर लूँगी। उसके बाद गैस पे काम शुरू हो जाता है क्योंकि इनके पापा थोड़े लेट आते हैं तो हम थोड़ा काम इवनिंग का लेट करने लगती हूँ मैं, क्योंकि इनके पापा लेट आते हैं शाम को। थोड़ा सा वो उनको आते आते टाइम लग जाता है क्योंकि उनका दो ढाई घंटे का आने का सफ़र हो जाता है, इसीलिए उन्हें टाइम लग जाता है आने में। और इसीलिए मैं थोड़ा सा लेट खाना बनाने लगती हूँ ताकि वो आए तो थोड़ा बहुत गरम गरम ही खाना रहे। सब्ज़ी वगैरह तो दोबारा ही गर्म करनी पड़ती हैं। वह रोटियाँ उनकी मैं पहले बच्चों की सेक लेती हूँ, फिर उसके बाद जब वो आते हैं तो उनकी दोबारा बना देती हूँ। अभी ऐसे ऐसे ही मैं बर्तन धो ले, धो लूँगी थोड़े थोड़े करके। ये मैं पहले साबुन लगा लगा के बाहर रख लेती हूँ, उसके बाद थोड़े थोड़े धो के रैक में ही आया बर्तनों के इस टोकरे में रखती रहती हूँ, क्योंकि बार बार उसमें से निकाल के जूठे बर्तनों के पास पटकना मेरे को अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैं इनको साथ साथ धो के और अब ये भी बाहर के बाहर ही रखती रहूँगी थोड़े थोड़े को ही, ताकि ना ही तो इनमें साबुन रचे और ना कुछ और। तो गर्म पानी ज़्यादा आ रहा है, मेरा हाथ जल गया था उनसे, तो थोड़ा थोड़ा ठंडे पानी में लगा लगा के अब मैं इनको धो लेती हूँ। और ये मैंने मिर्च वगैरह कट करवा ली और चावल भिगो के रख दिए हैं।
क्योंकि मेरे को पुलाव बनाने हैं तो उनके लिए चावल मैंने पुष्पा से भिगवा लिए हैं। ये इसको भिगो के रख देगी चावलों को, उसके बाद मैं मतलब दोबारा से इनको बना लूँगी। दोबारा से नहीं, सॉरी, चावलों को भिगो के रख दूँगी बीस मिनट के लिए, फिर इनको छोंक लगा दूँगी मैं। बस यही काम की तैयारी मैं पूरी करके रख देती हूँ अभी अपने की। अभी ये मेरे पास से पानी ले जाके चावलों को भिगो रही हैं और मैं साथ साथ ये बर्तन कुछ काम थोड़ा बहुत हेल्प मिल जाती है पुष्पा की मुझे काम में, थोड़ी बहुत क्यों बहुत सारी हेल्प मिल जाती है पुष्पा की मुझे काम में। लेकिन शाम को मैं ज़्यादा कुछ करवाती नहीं क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन जिस दिन मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है उस दिन तो यही बेचारी सारा काम करती है। और वैसे भी बच्चे बराबर के हो जाएँ तो काम करने लायक हो ही जाते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरा शाम का रूटीन शुरू हो गया है। मैंने दूध गर्म करने के लिए रख दिया है और मटर निकाल के रख दी थी मैंने पहले ही, और टमाटर कट कर ली हूँ, कर लिए हैं अभी मैंने टमाटर कट करके रख लिए हैं। आलू और गोभी भी मैंने कट कर ली है, उनको मैं अभी धो रही थी। और बस यही सब्जियाँ थी आज मेरे पास, मैं इन्हीं सब्जियों को डाल के पुलाव बनाऊँगी। हम तो नमकीन चावल बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं। वैसे एक सब्ज़ी डाले तो मटर, एक सब्ज़ी डाले तो उसी के नाम से पुलाव हो जाए। इसमें मैं सब सारी सब्जियाँ जो भी सब्ज़ी घर में होती है सारी सब्जियाँ डाल के इनको छोंक लगा के बनाती हूँ और बहुत ही अच्छे बनते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। सर्व करने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसी बहाने बच्चे सब्ज़ी भी खा लेते हैं सारी की सारी। वैसे बच्चे सब्ज़ी नहीं खाते हैं, मेरे बच्चों को तो चावलों से प्रॉब्लम है, वैसे भी चावल और इन चीज़ों से मनन खा लेता है और बच्चों को प्रॉब्लम दिक्कत हो जाती है। मनन खिचड़ी में चावल खा लेता है, वैसे कम खाता है। मेरे घर में अलग अलग पसंद है हर आदमी की, कोई खिचड़ी में चावल खाता है, कोई वैसे चावल चावल दाल खाता है, कोई वैसे नमकीन पुलाव खाता है, मतलब सबकी एक पसंद नहीं है। घर में छः सदस्य हैं, छः सदस्यों की अलग अलग पसंद होती है, तो मतलब खाने में यही होता है कि डिसीजन करना मुश्किल हो जाता है, क्या बनाएँ क्या नहीं। दो दो तीन तीन चीज़ें तो बनती नहीं हैं, इसीलिए मेरे को तो पसंद होती है नमकीन पुलाव। तो अभी मैंने इनके लिए उनको छोंकने के लिए तेल रख दिया है और तेल को अभी जैसे ही गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें जीरा डाल दूँगी। मैं बस सिर्फ जीरे का ही छोंक लगाऊँगी और कुछ नहीं डालूँगी इसके अंदर। प्याज वगैरह नहीं डाल रही, वैसे प्याज भी डाल देती हूँ लेकिन लड्डू गोपाल जी भी खाएंगे इसलिए मैंने प्याज नहीं डाली, सीधा टमाटर और हरी मिर्ची डाल दी है। और मैंने टमाटरों को सॉफ्ट करने के लिए ज़रा सा पानी भी डाल दिया है ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ। और फिर हल्दी और नमक डाल दूँगी। टमाटरों में थोड़ा सा नमक डालने के बाद तो थोड़ा सा ये हो जाता है कि भाई टमाटर जल्दी से गल जाएं, तो मैं इनको सॉफ्ट होने का वेट कर रही हूँ बस, और इनको चलाती रहूँगी साथ साथ। थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी है मैंने इसके अंदर, नमक।
अभी इनमें हल्के हल्के से टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं तो अभी मैंने इसमें धनिया पाउडर और गरम मसाला और सब्ज़ी मसाला तीनों चीज़ें डाल दी हैं। अभी मैं इसके अंदर ज़रा सा पानी डाल के आलू और गोभी वो गोभी डाल के फ्राई कर लूँगी और उसके बाद मटर डाल दूँगी। पहले आलू गोभी को फ्राई करूँगी हल्का सा, उसके बाद मटर डाल दी है मैंने ये मटरों को भी इसके साथ साथ फ्राई कर दूँगी और अभी मटर के साथ ही मैं चावल डाल दूँगी। और जितने भी मैंने एक गिलास या डेढ़ गिलास के आसपास चावल लिए थे, उनसे दुगना मैंने पानी डाल दिया और आधा गिलास मैंने सब्ज़ी के लिए, सब्ज़ी का भी पानी डाल दिया है। और ये सब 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 चीज़ों को अच्छे से चला के मिला लूँगी मैं। और मिलाने के बाद मैं फिर अभी इसको ढक्कन लगा के एक सीटी लगा दूँगी, बस एक ही सीटी में ये बहुत अच्छे से बन जाएँगे। तो चावल मेरे बन चुके हैं फ्रेंड्स, और ये देखिए कितने यम्मी यम्मी बने हैं, अच्छे भी बड़े लग रहे हैं, गर्मा गर्म चावल हैं। आप लोग भी आ जाइए और चावल खा लीजिए। तो अभी मैं बस सबसे पहले दीदी की थाली लगा दूँगी। मैंने इनको सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है धनिया डाल के, और ये मैं अभी दीदी की थाली लगा देती हूँ, मतलब मेरी जेठानी की, उनकी पहले थाली लगा देती हूँ, सबसे पहले वही खाएंगी, उनके लिए मैंने खाना डाल दिया है ये दीदी के लिए। और ये बच्चे थोड़ा कम खाना पसंद करते हैं तो बच्चों के लिए मैंने डाल दिया है खाना, घी लगा के उनको मैंने खाने के लिए दे दिया था। और फ्रेंड्स ये संडे की शाम शुरू हो गई, तो संडे को कुछ ना कुछ स्पेशल तो होना चाहिए, तो इसीलिए मैं जलेबियाँ बना रही हूँ। जलेबियाँ बनाने के लिए मैंने मैदा छान लिया है। मैदे को एक कटोरी से कम मैदा मैंने लिया है, इसको मैं छान के छान लिया है। छानने के बाद अभी मैं इसमें हाफ पैकेट दही डाल दूँगी। खट्टा दही चाहिए था इसमें, मैंने वो दही डाल दिया है इसके अंदर, हाफ पैकेट ही डाला है। इसको अच्छे से फेंट के मिला लूँगी मैं, इनको अच्छे से फेंट फेंट फिर मिलाती रहूँगी जब तक ये एक जी ना हो जाए तब तक मैं इसको मिलाती रहूँगी। और इसमें ज़रा सा मीठा सोडा डाल दूँगी मैं, और एक इनो का पाउच भी डाल दूँगी मैं इसके अंदर, ताकि जल्दी से टेस्टी टेस्टी बने। चावल का आटा मेरे पास था नहीं, नहीं तो कड़कड़ी कड़कड़ी बहुत ही अच्छी सी जलेबियाँ बनती। चावल का आटा नहीं है मेरे पास तो मैंने चावल का आटा नहीं डाला। ज़रा सा मैंने हल्दी डाली थी कलर के लिए, क्योंकि फूड कलर तो मेरे पास था नहीं, तो मैंने हल्दी डाल दी है। और ये इनका जलेबी का बैटर बन के तैयार हो गया है। अभी मैं इसको दस मिनट के लिए रख देती हूँ, ढक के दस मिनट के लिए रख दूँगी। उसके बाद मैं इसको बनाना स्टार्ट करूँगी।
तो मैंने एक बोतल लेके उसमें जलेबियों का बैटर भर लिया है, वो मैं आपको दिखाना भूल गई, वीडियो ऑन करना भूल गई थी मैं। और उसके बाद मेरी जलेबियों की सेप तो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं आ रही है, पर सेप पे क्या है, टेस्ट की पूरी गारंटी होनी चाहिए। टेस्ट में बहुत ही अच्छी यम्मी यम्मी जलेबियाँ बन रही हैं, दिखने में आपको दिख रही होंगी रस भरी जलेबियाँ अच्छी अच्छी। उधर मैंने चाशनी बना ली है तो भी ऐसे इधर से मैं जलेबियों को निकाल रही हूँ और उधर चाशनी में डालती जा रही हूँ साथ के साथ ही। और बोतल में मैंने ये बैटर भर लिया था, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, अभी दूसरे बारे में मैं डालूँगी तब। और साथ साथ मेरी बेटी इनको डाल डाल के देती जा रही है। सेप मेरे से कुछ अच्छी नहीं बन रही थी जलेबी की, तो मेरे को अच्छा से नहीं बनानी आ रही थी। और बाकी मैंने अपनी तरफ से कोशिश ज़रूर की थी। और जलेबी तो वैसे भी टेढ़ी मेढ़ी होती है, इसमें तो बस रस भरा होना चाहिए, बाकी कुछ हो चाहे ना हो। मुझे बड़ी मतलब चावल का आटा डालने के बाद तो बड़ी कड़कड़ी कड़कड़ी जलेबियाँ बनती हैं और बहुत ही स्वाद आती हैं, लगती हैं। तो यम्मी यम्मी जलेबियाँ मेरी बन के तैयार हो गई हैं। आप सब लोग भी आ जाइए और खा लीजिए जलेबियाँ, यम्मी यम्मी मीठी मीठी जलेबियाँ। और सर्दी में तो गर्मा गर्म जलेबी बड़ी अच्छी लगती हैं, मन भी करता है कि खाते रहो जलेबियों को। और मीठा थोड़ा सा खाने में अच्छा लगता है, मेरे को अच्छा लगता है, बाकी घर वालों को तो इतना अच्छा नहीं लगता मीठा, मेरे को पसंद है, इसीलिए मैंने जलेबियाँ बना ली थी कल। मैं इधर से निकाल के दूसरे टाइम की एक बार उसमें से निकाल लेती हूँ, दूसरों को बारी आ जाती है तो मैं उसमें डाल के सर से निकाल लेती हूँ। तो ऐसे ही मेरी हर जले हर बार की जलेबियाँ तैयार होती गई और मैंने तेल से निकाली, चाशनी में डाल दी, चाशनी से निकाल के फिर मैंने बच्चों को साथ साथ सर्व भी कर दी हैं। तो जलेबियाँ आप लोग भी खा के बताना और कैसी बनी है टेढ़ी मेढ़ी जलेबियाँ। ऐसे भी जलेबी कहाँ से गोल होती है, टेढ़ी मेढ़ी होती है। बस फ्रेंड्स सेब का थोड़ी सी वो है, बाकी फ्रेंड स्वाद की पूरी गारंटी है, स्वाद में बड़ी अच्छी बनेंगी। आप लोग भी बना के ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी एक बार अपने घर पे ज़रूर बनाना। और चावल का आटा ज़रूर डालना जिससे जलेबियाँ अच्छी अच्छी बने। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और सभी भले चंगे होंगे। तो अभी हो चुका है शाम का टाइम और आज है मंडे। मेरी वीडियो सैटरडे और संडे दोनों दिन से चली आ रही है, तो आज उसका एंड करना था।
और फ्रेंड्स देखो आज भी मैं वही शर्ट पहनता हूँ।
कौन सी स्वेटर? आज तो आपने नई वाली स्वेटर पहनी हुई है।
थोड़ी सी फ्रेंड्स नीचे आ रही है बार बार देख के मम्मी को।
मम्मी को देख के हिचके क्यों आ रही है? आपको कोई याद कर रहा होगा?
इसलिए आ रही है फ्रेंड्स क्योंकि मैंने ये ले रखा है इसलिए।
तो friends yummy yummy jalebi test करके बताना कैसी लगी और पुलाव कैसे लगे ये भी हमें बताना। मतलब आपको जलेबी कैसी लगी? बताओ फ्रेंड्स को।
फ्रेंड्स मम्मी तो बहुत गंदी जलेबी बनाती है। अभी तो पीटो मम्मी ओ।
बहुत गंदी जलेबी थी। फिर आपने इतनी क्यों खाई गंदी जलेबी थी? तो आज क्यों मांग रहे हो? हम्म? आज भी मांग रहे हो आप तो जलेबी।
फ्रेंड्स फ्रेंड्स पहले इतना खिलौना तो देख लो।
हम्म?
खिलौना तो देख लो, मेरे पास तो इतने खिलौने हैं।
पहले फ्रेंड्स को ये बताओ मम्मी की जलेबी कैसी थी? बताओ।
बहुत अच्छी थी।
पहले आपने कैसे कैसे खाई है और बताओ खा के बताओ इनको। खा के बताओ कैसे खा रहे थे आप?
हम्म, मैं तो हाथ से खा सकती मुझसे नहीं।
चम्मच से तो खाते ही नहीं जलेबी तो हाथ से ही खाते हैं। कैसे खा रहे थे? ऐसे? यम यम करके। हम्म?
अभी फ्रेंड्स मैं खिचड़ी खा रहा हूँ।
अभी ये खा रहा है मनन खिचड़ी खिचड़ी ठंड में खिचड़ी।
ठंड में खिचड़ी नहीं फ्रेंड्स की करूँगा अभी थोड़े देर में अगला खराब है।
अब इसको आ रही है हिचकियाँ तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें और बताएँ ज़रूर कि जलेबी और पुलाव कैसे लगे हैं।
आई।
तो अभी हम वीडियो का एंड कर लेते हैं और इसके बाद हम शाम से नई वीडियो शुरू करेंगे। तो मिलते हैं आपको कल new video, new blog, new session के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नई नई वीडियो ऐसे ही मिलती रहें। मिलते हैं, bye bye, Ram Ram. Bye bye करो, बाय बाय करो फ्रेंड्स, बाय बाय तो करो,
राम राम नहीं ऊपर। नहीं।
Bye bye friends.